नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी दोस्तों का स्वागत है आपके ही अपने यूट्यूब चैनल पर। दिन भर की बड़ी खबरें, मुख्य समाचार आप लोगों के लिए लेकर के आए हैं, जहां पर एक एक करके चलेंगे। तमाम बेहद बड़ी खबरें आप तक आगे इसी वीडियो के माध्यम से पहुंचाएंगे, इसलिए लगातार हमारे साथ आगे इसी वीडियो में बने रहिएगा। तो वहीं दोस्तों, खबरों की तरफ बढ़ने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके पास में ही बने बेल के आइकन को जरूर दबाइएगा। और अगर आप लोगों को आगे ये वीडियो पसंद आए तो एक प्यार वाला लाइक वीडियो को जरूर कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। जय हिंद, जय भारत। दरअसल दोस्तों, पहली बड़ी खबर आप लोगों को बताते चलें, त्रिपुरा में एक और बीजेपी विधायक ने दे दिया है इस्तीफा। अन्य कई नेताओं के साथ आज कांग्रेस पार्टी में होंगे शामिल। विधानसभा चुनाव से ठीक पहले भाजपा को बड़ा झटका। खबर बताते चलें, त्रिपुरा विधानसभा चुनाव से पहले बीजेपी को बड़ा झटका देते हुए दिग्गज विधायक दीपा चंद्र हरंगखाल ने विधानसभा सदस्यता से इस्तीफा दे दिया है। वह आज कांग्रेस पार्टी में शामिल हो जाएंगे। प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष विराज सिन्हा और पार्टी के विधायक सुदीप राय बर्मन ने बताया है कि एक बड़ी जनसभा में आज इस्तीफा देने वाले विधायक हरंगखाल विभिन्न दलों के कुछ अन्य नेताओं के साथ कांग्रेस में शामिल होंगे। जानकारी के लिए बताते चलें, रॉय बर्मन, हरंगखाल सहित छह अन्य विधायक और कई नेताओं ने 2016 में कांग्रेस पार्टी छोड़ दी थी और तृणमूल कांग्रेस में शामिल हो गए थे। हालांकि बाद में वे भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो गए, लेकिन एक बार फिर से सभी नेता घर वापसी कर रहे हैं विधानसभा चुनाव से पहले, क्योंकि राज्य के अंदर बीजेपी के खिलाफ काफ़ी हवा देखने को मिल रही है। इसी के चलते तमाम दिग्गज नेता भाजपा का साथ अब छोड़ते हुए नजर आ रहे हैं। इस बीच एक और बड़ी खबर आप लोगों को बताते चलें, एनसीपी के मुखिया शरद पवार ने 23 साल के बाद किया है ये काम, कांग्रेस मुक्त भारत को लेकर के कही है बड़ी बात। खबर आप लोगों को बताते चलें, राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष शरद पवार 23 साल पहले कांग्रेस छोड़ने के बाद पहली बार पुणे में कांग्रेस कार्यालय पहुंचे और वहीं बताते चलें, उन्होंने कांग्रेस के स्थापना दिवस पर आयोजित एक कार्यक्रम में भाग लेने के लिए यहां कांग्रेस भवन में कहा है कि देश को कांग्रेस मुक्त कभी भी नहीं बनाया जा सकता है, क्योंकि उसके योगदान और विचारधारा को नज़रअंदाज किसी भी कीमत पर नहीं किया जा सकता है। इसके साथ ही उन्होंने भारतीय जनता पार्टी का नाम लिए बगैर कहा है कि कुछ लोग कांग्रेस मुक्त भारत की मांग करते हैं, लेकिन देश को कांग्रेस मुक्त नहीं किया जा सकता है, यह कभी भी संभव नहीं है। ये यहाँ पर राजनीति के चाणक्य माने जाने वाले शरद पवार की तरफ से बड़ा बयान आया है। उनका कहना है कि कांग्रेस मुक्त भारत का सपना कुछ लोगों का कभी भी पूरा नहीं होगा। इस खबर पे आप लोगों की क्या कुछ राय है, कमेंट बॉक्स में बताइएगा। इस बीच एक और अपडेट की तरफ बढ़ते हैं।
यूपी से खबर आ रही है, संविधान बचाओ आरक्षण बचाओ यात्रा निकालेगी समाजवादी पार्टी। खबर बताते चलें, यूपी में निकाय चुनाव में पिछड़े वर्ग के आरक्षण के मुद्दे पर बीजेपी को घेरने में समाजवादी पार्टी जुट गई है। सपा की तैयारी है कि वह संविधान बचाओ आरक्षण बचाओ यात्रा निकालेगी। पार्टी गांव-गांव जाएगी और लोगों को बताएगी कि बीजेपी सरकार ने साजिश के तहत कोर्ट में सही तथ्य प्रस्तुत नहीं किए। और वहीं इसके साथ ही आम आदमी पार्टी ने भी उत्तर प्रदेश में अभियान छेड़ने की बात कही है। आम आदमी पार्टी भी पिछड़ों और दलितों को गोलबंद करने की कोशिश में है। आम आदमी पार्टी के नेता संजय सिंह ने ट्वीट किया है और कहा कि नगर निकाय चुनाव में पिछड़ा वर्ग आरक्षण में बीजेपी सरकार के द्वारा की गई हेराफेरी के खिलाफ 2 जनवरी को आम आदमी पार्टी पूरे उत्तर प्रदेश में आरक्षण बचाओ लोकतंत्र बचाओ आंदोलन करेगी। सभी जिलों में होगा आंदोलन। दरअसल दोस्तों आप लोगों को बताते चलें, विपक्ष राज्य सरकार पर इसलिए हमलावर है क्योंकि हाल ही में इलाहाबाद हाई कोर्ट ने ओबीसी आरक्षण के बिना चुनाव कराने का आदेश दिया है, जिसके बाद बीजेपी सरकार बैकफुट पर नजर आ रही है। इसके साथ ही एक और बड़ी खबर बताते चलें, Congress की 2024 के लोकसभा चुनाव को लेकर के बड़ी तैयारी। 2024 लोकसभा चुनाव जीतने के लिए एके एंटनी ने Congress को दिया है मंत्र। क्या कुछ कहा है, आइए बताते चलें आप लोगों को। Congress के वरिष्ठ नेता और पूर्व केंद्रीय मंत्री एके एंटनी ने लोकसभा चुनाव 2024 को लेकर के कहा है कि Congress को हिंदुओं को भी अपने साथ लाना होगा। उन्होंने कहा है कि 2024 के आम चुनाव में भाजपा को सत्ता से हटाने के लिए सिर्फ अल्पसंख्यकों का साथ ही काफ़ी नहीं है, पार्टी को बहुसंख्यक समुदाय को भी अपने साथ लेना चाहिए। उन्होंने कहा है कि अकेले अल्पसंख्यक इस लड़ाई में पर्याप्त नहीं है। उन्होंने आगे कहा है कि भारत में बहुसंख्यक लोग हिंदू हैं और इस बहुसंख्यक समुदाय को नरेंद्र मोदी के खिलाफ लड़ाई में शामिल किया जाना चाहिए। ये यहाँ पर 2024 लोकसभा चुनाव जीतने के लिए Congress के वरिष्ठ नेता ए के एंटनी ने Congress को दिया है मंत्र। इस खबर पे आप लोगों की क्या कुछ राय है दोस्तों, आप लोग अपनी राय कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं कमेंट करके। इस बीच एक और अपडेट की तरफ बढ़ते हैं। दार्जिलिंग नगर पालिका में सिर्फ 10 महीने में ही सत्ता परिवर्तन, टीएमसी गठबंधन ने नगर निकाय पर किया है कब्जा। जी हां दोस्तों, खबर आप लोगों को बताते चलें, एक बड़े उलटफेर में दार्जिलिंग नगर पालिका में महज 10 महीने में सत्ता परिवर्तन हो गया है। अविश्वास प्रस्ताव के बाद अनीत थापा के नेतृत्व वाले भारतीय गोरखा प्रजातांत्रिक मोर्चा और टीएमसी गठबंधन का दार्जिलिंग नगर पालिका पर नियंत्रण करने का रास्ता साफ हो गया है। ये यहाँ पर खबर है दोस्तों, एक और अपडेट की तरफ बढ़ते हैं।
बिहार से खबर आ रही है, पाँच जनवरी से राज्य की एक और यात्रा पर निकलेंगे सीएम नीतीश कुमार, सीधे टटोलेंगे जनता का मन मिजाज। खबर बताते चलें, बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार अगले साल की शुरुआत यानी कि पाँच जनवरी से एक बार फिर से राज्य की यात्रा पर निकलेंगे। इसके लिए सभी तैयारियां करीब करीब पूरी कर ली गई हैं। सीएम नीतीश कुमार अन्य पुरानी यात्राओं की तरह ही इस यात्रा की शुरुआत भी चंपारण यानी कि बेतिया से करेंगे। नीतीश कुमार की इस प्रस्तावित यात्रा को लेकर के विपक्ष भले निशाना साध रहा हो, लेकिन माना जा रहा है कि नीतीश कुमार इस यात्रा के जरिए न केवल शराबबंदी को लेकर के लोगों का मन टटोलेंगे, बल्कि महागठबंधन में जाने को लेकर के भी लोगों के विचारों को समझेंगे। जानकारी के लिए आप लोगों को बताते चलें, इससे पहले भी नीतीश कुमार सत्ता में रहने और नहीं रहने के दौरान भी विभिन्न नामों के जरिए एक दर्जन से भी ज़्यादा यात्राएं कर चुके हैं, जिनका उन्हें सीधे तौर पर राजनीति में लाभ भी हुआ है। इसके साथ ही एक और बड़ी खबर आ रही है, बताते चलें। चाकू रखने वाले बयान पर भाजपा की सांसद प्रज्ञा ठाकुर के खिलाफ एफआईआर दर्ज कर ली गई है। भोपाल से बीजेपी की सांसद प्रज्ञा ठाकुर के खिलाफ पुलिस ने चाकू रखने वाले उनके बयान को लेकर के एफआईआर दर्ज कर ली है। खबर के मुताबिक प्रज्ञा ठाकुर के खिलाफ शिवमोगा जिला कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष एच एस सुंदरेश की तरफ से पुलिस थाने में एफआईआर दर्ज करवा दी गई है। प्रज्ञा ठाकुर के खिलाफ धर्म के आधार पर अलग-अलग समूहों के बीच दुश्मनी को बढ़ावा देने सहित कई आरोपों से संबंधित धाराओं में एफआईआर दर्ज की गई है। ये यहाँ पर नफरती भाषण पर प्रज्ञा ठाकुर की मुश्किलें बढ़ती हुई नजर आ रही हैं और यहाँ पर एफआईआर दर्ज कर ली गई है प्रज्ञा ठाकुर के खिलाफ। इस समय की आज की सभी बड़ी खबरें मुख्य समाचार थे जो हमने आप लोगों तक दोस्तों पहुंचाए। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया हो तो अभी इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिएगा अपने सभी दोस्तों में, ताकि आप सभी के दोस्त भी इन मुख्य समाचारों को जान सकें। वीडियो देखने के लिए दोस्तों आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद।